वानी मनुष्य को मिले सबसे अद्भुद भेट ये वानी है जो मनुष्य को संसार में सारे अन्य जीवों से भिन्न बनाती है संसार में सबसे उपर ले जाती है यसी वानी के कार है हम एक दूसरे से समवाद साथ सकते है मैं अपनी मन की भावनाएं किसी से व्यक्त कर सकता कोई और उसके मन की भावनाएं मुझसे व्यक्त कर सकता है ये वानी हैं हमारी सबसे बड़ी ढाल भी है अब देखें न अपनी देखा होगा किसी की वानी मीठी होती है तो लोग उससे प्रेम करते हैं उसे अपना मित्र बनाते हैं, वहीं किसी की वाणी यदि कडवी होगी, तो लोग उससे घ्रणा करते हैं, उसे अपना शत्रू मान लेते हैं, ये वाणी ही है जो भाशा बनकर हमारा इतिहास लगती हैं। किन्तु क्या हम सच में वाणी के विशय में इतना सोचते हैं, जितना हमें सोचना चाहिए। सोची, मनुष्य को बोलना सीखने में कितना समय लगता है। कुछ बालक देड़ वर्ष की आयू में सीख जाते हैं, कुछ दो वर्ष, कुछ तीं। अब मनुष्य देड़ वर्ष की आयू में बोलना सीख तो जाता है पर क्या बोलना है ये जीवन भर सीख नहीं बाता इस पे ध्यान के इंद्रित कीजिए समझने का प्रयास कीजिए की बोलना क्या है अपनी वानी शुब रखी अपनी वानी मीठी रखी और उसी मिठास के साथ मेरे साथ आकर पहिए राधे राधे